अब हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Current Electricity, ठीक है। और ये Current Electricity हमारे पास ट्वेल्थ के अंदर इलेक्ट्रोस्टेट और कैपेसिटर के बाद का पार्ट है, ठीक है। और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं एक बार वो शॉर्ट में डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम बात करेंगे इस चैप्टर की कितनी इम्पोर्टेंस है, ठीक है, क्या पार्ट हम पहले पढ़ के आए हैं, क्या पार्ट इसमें सेपरेट रहेगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हम करेंगे इसमें करंट और करंट डेंसिटी के इंट्रोडक्शन से। उसके बाद में हम आप जो टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो ओम्स लॉ, उस पर बात करेंगे। Kirchhoff's current and voltage law ये आपने यूज़ किया लेकिन प्रॉपरली डिस्कस नहीं किया था टेंथ क्लास में। And next one is the equivalent resistance और द इफेक्टिव रेजिस्टेंस, इसका एक पार्ट टेंथ में पढ़ के आए हो। और जो मेथड है किस तरीके से हम इक्विवेलेंट निकालते हैं वो बिल्कुल वैसे ही होंगे जैसे हमने इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस में किए थे, बहुत ही ज़्यादा एकदम आइडेंटिकल होंगे। तो ये वाला पार्ट पढ़ने से पहले आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि एक बार इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस वाले लेक्चर को आप दोबारा रिवाइज करें। Then we will come to the cell and their combination. उसके बाद में एक और पार्ट बच जाएगा जिसे हम बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट। कुछ ये आपके प्रैक्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि आप ट्वेल्थ बोर्ड की बात करते हो तो वहाँ पे ये इंस्ट्रूमेंट पे कुछ प्रैक्टिकल होते हैं। और जेईई मेंस में भी देखा जाए तो एक्सपेरिमेंट वाले सेगमेंट पे अलग से क्वेश्चन पूछती है, मतलब वो एक वेटेज डिसाइडेड होता है कि भाई इतने क्वेश्चन तो उनको एक्सपेरिमेंट वाले पार्ट पे पूछने हैं। तो मेंस और एडवांस दोनों के हिसाब से देखा जाए तो ये इंस्ट्रूमेंट वाला पार्ट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट एक पार्ट रहता है जिसे हम बोलते हैं आरसी सर्किट। ये बेसिकली कैपेसिटर का पार्ट है, लेकिन कुछ कॉन्सेप्ट है specially Kirchhoff's current and voltage law जिनकी ज़रूरत पड़ती है, इस वजह से हम इस पार्ट को Current Electricity के बाद में पढ़ते हैं। अब आप इसे कैपेसिटर का मानिए, Current Electricity का इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जेईई में इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है। तो अभी जो रिसेंट 2019 में जो जेईई का पेपर हुआ है तो उसके पेपर वन के अंदर दो क्वेश्चन पूछे थे। एक क्वेश्चन आपके पास इंस्ट्रूमेंट वाले पार्ट से आया था और एक हमारे पास आरसी सर्किट वाले पार्ट से आया था। दोनों ही हमारे पास फोर मार्क्स के थे।
और मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन वाले थे, यानी कि more than one correct option वाले में थे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट एट मार्क्स का ये वेटेज पिछले साल 2019 जेईई एडवांस में था। तो आपको एहसास हो गया होगा कि ये चैप्टर कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। मज़े की बात ये कि इसमें आप थोड़ा सा फोकस करके देखते हो ना, तो एक तो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, यानी सच में मज़े आ जाएगा, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन भी बनेंगे, यानी मज़ा भी आएगा और मार्क्स भी आएंगे, दोनों चीज़ें एक साथ मिलेगी। ऐसे बहुत कम चैप्टर होते हैं जहां आपको मज़े भी आ रहे हैं और नंबर भी आ रहे हैं, तो ये उनमें से एक है। अब अपन चैप्टर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहले टर्म्स हम करंट के बारे में हमारा डिस्कशन शुरू करेंगे कि करंट क्या होता है। Current basically flow of charge होता है। क्या होता है? Flow of charge particle. ये मैं एकदम जनरल डेफिनेशन की बात कर सकता हूँ कि करंट बोलने का मतलब है जहाँ भी चार्ज पार्टिकल का फ्लो होगा हम बोल देंगे कि करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अब बात करते हैं चार्ज पार्टिकल कैसे होंगे। चार्ज पार्टिकल कौन हो सकते हैं? इलेक्ट्रॉन चार्ज पार्टिकल होते हैं, बिल्कुल। हम बात करेंगे होल्स की, वो भी चार्ज पार्टिकल होते हैं। और जो हमारे पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस होते हैं वो भी चार्ज पार्टिकल होते हैं। तो चार्ज कैरियर ये हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉन, होल्स और आयंस। इस चैप्टर में हम इलेक्ट्रॉन ही हमारे चार्ज कैरियर वाला पार्ट रहेगा। होल्स की बात बेसिकली सेमीकंडक्टर वाले चैप्टर में आएगी, तो अभी के लिए आप भूल जाइए कि ये क्या पार्ट है। अभी के लिए इस चैप्टर में तो हमारे पास चार्ज का फ्लो का मतलब एक तरीके से इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही है, वो भी कौन से इलेक्ट्रॉन? फ्री इलेक्ट्रॉन, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन पे हमारा फोकस रहेगा। इन्हीं के मोशन से हमारे पास कहीं ना कहीं करंट मिलेगी। ये तो जनरल डेफिनेशन की बात आ गई। अब बात करते हैं एग्जैक्टली न्यूमेरिकली करंट डिफाइन कैसे होती है, न्यूमेरि-, न्यूमेरिकल वैल्यू। तो आप ये बोलते हो कि भाई जो टाइम रेट है, time rate of charge flow, time rate of charge flow, इसको हम बोल देते हैं करंट। तो मैथमेटिकली मैं ऐसा लिख सकता हूँ, करंट वो हमारे पास आ जाएगा कि भाई कितना चार्ज फ्लो हुआ डिवाइड बाई टाइम इंटरवल, ठीक है। ये हमारे पास एवरेज करंट आएगी। क्या आएगी? Average current. यदि किसी को किसी इंस्टेंट पे करंट चाहिए, जिसे हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस करंट, तो उसमें टाइम इंटरवल बहुत ही छोटा ले लेंगे अपन। तो करंट क्या आ जाएगी, छोटे से टाइम इंटरवल में, डी टी इंटरवल में कितनी चार्ज फ्लो हुआ।
Let suppose D T interval के अंदर elemental charge D Q flow हुआ, then D Q upon D T, the rate of charge flow, this is called current. अब हम बात कर लेते हैं कि भाई ये जो हमारी प्यारी सी करंट है इसकी यूनिट क्या होगी। ठीक है, किसकी बात कर लेते हैं, यूनिट की बात कर लेते हैं। तो यूनिट के बारे में हम बोल सकते हैं कि इसकी एक यूनिट तो मैं देख के बता सकता हूँ भाई, चार्ज की यूनिट डिवाइड बाई टाइम की यूनिट। चार्ज की यूनिट हमारे पास रहती है कूलाम और टाइम की यूनिट होती है हमारे पास सेकेंड। तो मैं लिख सकता हूँ कूलाम पर सेकेंड। और इस कूलाम पर सेकेंड को हम एक और नाम दे देते हैं, वो है हमारे पास एम्पियर। याद रखना करंट हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटी में काउंट होती है। जो हमारे पास सेवन बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटी है ना, उसमें करंट भी एक आती है, फंडामेंटल क्वांटिटी है। और इसकी जो ऐसा यूनिट जो है वो है एम्पियर, बराबर है। कुछ और बातें इसमें अपन बोल सकते हैं कि हमारे पास जो करंट है इसकी डायरेक्शन की बात कर सकते हैं, करंट के डायरेक्शन की बात कर सकते हैं। करंट के डायरेक्शन के रिगार्डिंग मैं ये बोल सकता हूँ, करंट के डायरेक्शन किधर होगी, वो होगी in the direction of, in the direction of flow of positive charge, flow of positive charge, यानी कि जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज आएँगे वही हमारे पास करंट की डायरेक्शन होगी। ये एक पॉजिटिव चार्ज है और ये पॉजिटिव चार्ज यदि इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो मेरे पास करंट के डायरेक्शन भी यही मानी जाएगी। पॉजिटिव चार्ज इधर जा रहा है तो यही हमारे पास करंट के डायरेक्शन आएगी, ठीक है। और यदि एक नेगेटिव चार्ज इधर के साइड में जा रहा है तो फिर करंट के डायरेक्शन उसके अपोजिट मानेंगे। समझ आ रही बात मैं क्या बोल रहा हूँ? यदि हमारे पास पॉजिटिव चार्ज राइट साइड में जा रहा है तो करंट के डायरेक्शन राइट, राइट साइड होगी। नेगेटिव चार्ज राइट में जाएगा तो मैं बोलूँगा भाई करंट नेगेटिव चार्ज के अपोजिट करंट की होगी। याद रखना हमारा जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन, ये भी नेगेटिव चार्ज है। तो यदि कहीं ऐसा दिखा है कि सपोज ये हमारे पास एक प्यारा सा छोटा सा पाइप है, ये एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में वायर है और इस वायर में ये करंट की डायरेक्शन है, किसकी डायरेक्शन है? करंट की। तो इसका मतलब है कि फ्री इलेक्ट्रॉन जो है वो इधर आ रहे होंगे। समझ में आ रही बात? इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब मैंने बोला कि करंट एक क्या है हमारे पास, करंट की डायरेक्शन की बात की है, हाँ, लेकिन इस बात का ध्यान रखना करंट की डायरेक्शन ज़रूर होती है, लेकिन जो करंट है It is a scalar quantity. Current हमारे पास क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। अब ये थोड़ी इंटरेस्टिंग बात आ गई सर, ये कैसे आप मजाक कर रहे हो? करंट के पास एक न्यूमेरिकल वैल्यू है जो निकालने का आपने तरीका बता दिया, ये रही न्यूमेरिकल वैल्यू निकालने का तरीका, और ये आपने डायरेक्शन निकालने का तरीका बता दिया। और जिस क्वांटिटी के पास डायरेक्शन और न्यूमेरिकल वैल्यू होती है वो तो वेक्टर होनी चाहिए, फिर ये स्केलर कैसे है? तो इसका रीज़न है because it does not follow vector addition law. हमारे पास जो वेक्टर एडिशन लॉ था ना, triangle law, parallelogram law, vector addition law, उनको फॉलो नहीं करती। अच्छा, इस बात का क्या मतलब है? जैसे मैं बोलूँ कि यहाँ पे ये कोई एक रेजिस्टेंस है और इधर थ्री एम्पियर करंट फ्लो हो रही है, समझ में आ रही बात? इधर से एक और रेजिस्टेंस है और इसके अंदर फोर एम्पियर करंट फ्लो हो रही है। अभी दोनों के बीच का एंगल है नाइन्टी डिग्री, और इधर हमारे पास एक और आपके पास रेजिस्टेंस है। तो वो लोग इधर से थ्री एम्पियर आ रही, इधर फोर आ रही, तो आगे जो पार्ट जाएगा वो हमारे पास सेवन एम्पियर रहेगा। हाँ, ये बात तो कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं ये बोल रहा हूँ कि ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट यदि मैं इन दोनों के बीच का ये जो एंगल है, ये एंगल चेंज कर दूँ, ये एंगल आपके पास नाइन्टी के बजाय कुछ और ले लूँ, ये नहीं ये वाले ब्रांच में इसके पास में ले आऊँ थ्री ओम और फोर ओम वाले, तो एंगल कम हो जाएगा। उस एंगल के कम होने से आगे आंसर में चेंज नहीं आएगा। यदि वेक्टर एडिशन होता तो थ्री और फोर का आंसर फाइव आना चाहिए था, नाइन्टी डिग्री पर रिजल्टेंट सेवन नहीं आना चाहिए था। लेकिन आप इनके बीच में ना तो एंगल पे दो वेक्टर यदि नाइन्टी डिग्री पे होते तो रिजल्टेंट कैसे निकालते, root A square plus B square. लेकिन इस तरीके का वेक्टर एडिशन लॉ फॉलो नहीं होता यहाँ पे, इस वजह से आंसर फाइव की जगह सेवन आया है। और ये एंगल नाइन्टी हो या कुछ और हो, इस बात पर डिपेंड नहीं करेगा। तो I hope इस एग्जाम्पल से आपको ये पता लग गया कि करंट स्केलर क्वांटिटी क्यों है या फिर वेक्टर क्यों नहीं है, एक ही बात है। तो ये आ गया हमारे पास करंट की बात। अब इस करंट के जैसी एक और प्यारी सी क्वांटिटी होती है, हम उस पर बात करनी चाहिए, और वो हमारी प्यारी सी क्वांटिटी है करंट डेंसिटी।
क्या क्वांटिटी है? Current density. अब देखते हैं कि ये करंट डेंसिटी क्या होता है। इसको अपन जे से रिप्रेजेंट करते हैं, जे वेक्टर से, ठीक है। तो पहले चीज़ तो मैं देख के बता सकता हूँ कि मैंने कहीं ना कहीं वेक्टर यूज़ किया है, तो ये हमारे पास वेक्टर क्वांटिटी क्या है, it is a vector quantity, it is a vector quantity. अब बात करते हैं ये जो हमारे पास वेक्टर क्वांटिटी है ये डिफाइन कैसे होता है। It is a vector quantity, ठीक है। ये डिफाइन कुछ इस तरीके से करेंगे, जो न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करेंगे ना, न्यूमेरिकल वैल्यू इस तरीके से डिफाइन होता है कि जो current passing through unit cross section area, current per unit cross section area. मैंने एरिया नहीं लिखा, इस बात का ध्यान रखिए। फिजिक्स में बहुत बार ये लिखा मिलेगा क्रॉस सेक्शन एरिया, तो आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि क्रॉस सेक्शन एरिया का क्या मीनिंग है। अभी इस पे बात कर लेते हैं क्रॉस सेक्शन एरिया क्या है। लेकिन एक चीज़ तो मैं यहाँ पे तुरंत बोल ही सकता हूँ, वो है हमारे पास यूनिट। यूनिट के बारे में तो बिल्कुल आसानी से कमेंट कर सकते हैं। यूनिट के बारे में क्या कमेंट कर सकते हैं, करंट की यूनिट क्या होती है, एम्पियर डिवाइड बाई एरिया की यूनिट क्या होती है, मीटर स्क्वायर। तो ampere upon metre square current density J की यूनिट होने वाली है, ठीक है। अब देख लेते हैं कि ये जो करंट डेंसिटी है इसकी जो जे वेक्टर है इसकी डायरेक्शन का क्या सीन है। जे वेक्टर मैंने बोला ना वेक्टर क्वांटिटी, तो एक डायरेक्शन भी होनी चाहिए, तो डायरेक्शन किधर होगी, वो होगी in the direction of, in the direction of current, in the direction of current flow. जिधर हमारे पास करंट की डायरेक्शन होगी ना, वही करंट डेंसिटी जे की डायरेक्शन होगी। इस बात का आपको पूरा ध्यान रखना है कि करंट स्केलर क्वांटिटी है बट उसकी डायरेक्शन होती है, और जो करंट डेंसिटी की सॉरी करंट की डायरेक्शन होगी वही डायरेक्शन हमारे पास करंट डेंसिटी होगी। ये वाला स्टेटमेंट बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। करंट डेंसिटी की वही डायरेक्शन होगी जो करंट की डायरेक्शन है। करंट डेंसिटी आपके पास वेक्टर क्वांटिटी है और करंट हमारे पास स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। अब एक थोड़ा सा बढ़िया तरीके से समझते हैं, आपको और लगेगा कि मैं बोल क्या रहा हूँ। सपोज मेरे पास एक नॉर्मल सा मैंने एक वायर कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है।
एक वायर कंसिडर कर लेते हैं, सिलेंड्रिकल फॉर्म में ले रहा हूँ मैं, ठीक है। तो सिलेंड्रिकल फॉर्म में ये एक वायर लिया है, इस वायर का कुछ एरिया है, लेट सपोज ये वाला एरिया मेरे पास कैपिटल ए मान लेता हूँ, और इस वायर में एक करंट फ्लो हो रही इस डायरेक्शन में, करंट की न्यूमेरिकल वैल्यू कैपिटल आई। अब यदि यहाँ पे मेरे को डिफाइन करना है कि करंट डेंसिटी की न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी, तो मैं बोलूँगा कितनी करंट फ्लो हो रही है divide by cross section area. Cross section area का मतलब है कि जो करंट के डायरेक्शन है ना उसके परपेंडिकुलर कितना एरिया है। किसी भी चीज़ का यदि मैं क्रॉस सेक्शन की बात कर रहा हूँ तो उसके परपेंडिकुलर एरिया लिया जाएगा, तो यहाँ करंट के परपेंडिकुलर एरिया लिया जाएगा, तो वो हम बोलेंगे क्रॉस सेक्शन एरिया। तो आई अपॉन ए, इस तरीके से हमारे पास ये डिफाइन होगा करंट डेंसिटी जे। अब किसी ने कहा नहीं नहीं मेरा एरिया मैं इस तरीके से नहीं मान रहा हूँ, इसी प्रॉब्लम को मैं एक और तरीके से लिख देता हूँ, ठीक है, समझ में आ जाएगा मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। ये हमारे पास प्यारा सा सिलेंड्रिकल शेप में, ये एक सिलेंड्रिकल शेप में वायर है और इस वायर के अंदर एक I current ऐसे फ्लो रही, देखते रहिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अब मैंने कहा कि मैंने एक एरिया लिया इस तरीके से और इस एरिया से कुछ करंट पास हो रही होगी, आप समझ रहे हो ना, एक एंगल पे मैंने एरिया लिया है। Let suppose ये वाला एरिया मैं बोल रहा हूँ कि इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू है ए, तो बताओ यहाँ पे करंट डेंसिटी जे कितना होगा, ठीक है। करंट डेंसिटी जे पूछा तो मैं बोलूँगा कि कितनी करंट पास हो रही है divide by cross section area. अब मैं ए नहीं लिखूंगा क्योंकि ये जो एरिया ए है ये हमारे पास करंट के परपेंडिकुलर नहीं है, तो इस एरिया का मैं एक प्रोजेक्शन लूँगा, इस तरीके से आएगा, ये आएगा। तो ये जो मैंने हाईलाइट कर रहा हूँ this is going to be the cross section area, और एरिया हमारे पास वेक्टर क्वांटिटी होती है, ध्यान रखना। तो ये हमारे पास एरिया वेक्टर के डायरेक्शन आ जाएगी, आ जाएगी। तो ये एरिया वेक्टर के डायरेक्शन, सपोज ये एरिया वेक्टर हमारे पास करंट के साथ थीटा एंगल बना रहा है, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा बाय डिफॉल्ट दोनों सरफेस के बीच का। थोड़ा सा सोच के देखना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये जो एरिया वेक्टर होता है वो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, तो ये आपके पास इस प्लेन में से 90 डिग्री पे, तो अब आप पास क्रॉस सेक्शन एरिया के लिए मुझे इस एरिया का जब प्रोजेक्शन इधर लूँगा तो ये वाला एरिया कितना निकल के आएगा, ए कॉस थीटा। तो हमारे पास प्रोजेक्शन एरिया आ गया ए कॉस थीटा। कितना आ गया, ए कॉस थीटा। तो यहाँ से मैं ये बोल सकता हूँ कि current I, this can be written as J A cos theta. यहाँ पे करंट और करंट डेंसिटी दोनों ही vector quantity, and theta is the angle between current density and area vector. तो क्या इस बात को आप ऐसा भी तो लिख सकते हो, this is basically J vector dot A vector. Dot product से जो हमें क्वांटिटी मिलती है वो हमेशा स्केलर मिलती है। तो करंट को मैं इस तरीके से भी डिफाइन कर सकता हूँ, ठीक है। यानी कि आपको करंट डेंसिटी पता है तो आप करंट निकाल सकते हो इस फॉर्मूले के थ्रू। उम्मीद करता हूँ इस एग्जाम्पल से आपको थोड़ा आइडिया लग रहा है कि मैं क्या बात करने जा रहा हूँ। ये तो तब है जब आप पास डेंसिटी एक जैसी हो। यदि डेंसिटी एक जैसी नहीं हुई तो आप स्टोरी को कैसे हैंडल करोगे, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ for non uniform, for non uniform current density. Current density एक जैसी नहीं होगी उस केस में यदि आपको बोला जाए कि करंट कितनी वो कैलकुलेट करो, ठीक है, तो हमारी अप्रोच क्या रहेगी इस पे आते हैं। मान लेते हैं कि कोई भी एक रैंडम शेप ये मैंने लिया, एक एरिया लिया है, ये एरिया कैपिटल ए, और इसमें हर जगह करंट डेंसिटी डिफरेंट है और मुझे चाहिए कि इस एरिया से टोटल कितनी करंट पास हो रही है। मैं क्या करूँगा कि भाई एक काम करो, वेरिएबल है कोई बात नहीं, मैं एक छोटा सा प्यारा सा एक एलिमेंटल एरिया लेता हूँ डी ए, और इस डी ए की कोई डायरेक्शन होगी डी ए वेक्टर, ठीक है। अब मैं बोलूँगा ये एरिया इतना छोटा लिया है कि छोटे से एरिया पे कुछ तो जो भी करंट डेंसिटी रहेगी जे वेक्टर वो हमारे पास यूनिफॉर्म हो जाएगी, क्योंकि एरिया बहुत छोटा ले लिया है। तो छोटे से एरिया पे कुछ करंट फ्लो होगी, that elemental current can be written as J vector dot D A vector, क्योंकि इस एलिमेंटल पार्ट पे हमारे पास, अ, करंट डेंसिटी यूनिफॉर्म है। यदि आपको टोटल करंट आई चाहिए then I can go for the integration. सारे एलिमेंटल पार्ट पे आप छोटे-छोटे एलिमेंटल करंट को ऐड करते रहोगे तो टोटल करंट मिल जाएगी, मिल जाएगी। यहाँ जो जे वेक्टर लिखा है it is basically density, current density at Elemental area D A vector, और लिमिट इस तरीके से लगानी है कि टोटल एरिया आ जाए। अच्छा, लिमिट में एरिया की लगा रहा हूँ, यानी कि टोटल एरिया काउंट होना चाहिए। समझ में आ रही बात? अच्छा, इस पार्ट को देखते हुए एक और बढ़िया सा स्टेटमेंट नहीं बोल सकते हैं क्या? किसी ज़माने में कुछ एक वर्ड समझ में आ रहा है क्या? किसी ज़माने में ऐसा कुछ एक वर्ड यूज हुआ था जिसे हम बोला करते थे फ्लक्स, याद आ रहा है कुछ? तो उसको देख के मैं नहीं बोल सकता, वहाँ ऐसा आया करता था। देखो फ्लक्स क्या होता था, यहाँ इंटीग्रेशन जे की जगह आ जाता था इलेक्ट्रिक फील्ड, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फ्लक्स होता था, वैसे भी मैं यहाँ बोल सकता हूँ current is a flux of current is a flux of current density. Current density का यदि आप फ्लक्स काउंट करोगे तो आपको करंट मिल जाएगा। देख लीजिए, हम जब इलेक्ट्रिक फ्लक्स काउंट कर रहे थे तो इलेक्ट्रिक फील्ड को अपन इस तरीके से इंटीग्रेट कर रहे थे, तो वैसे यहाँ एक काम कर लेते हैं, इतना सब कुछ जब कर ही लिया एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं जिसे और बढ़िया तरीके से समझ में आ जाए। एक प्यारे से एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि हमारे पास एक सिलेंड्रिकल शेप में वायर है और इस वायर की जो रेडियस है ये हमारे पास इसके एक्सेस, तो ये रेडियस मान लेते हैं कैपिटल आर है, ठीक है। और हमें चाहिए कि इस वायर के इस क्रॉस सेक्शन से कितनी करंट पास हो रही है, करंट हमें कैलकुलेट करनी है। और आपको गिवन है कि यहाँ पे जो करंट डेंसिटी जे है इट वेरी रेडियली, ठीक है, रेडियली ये इस तरीके से वेरी कर, it is a function of radial distance and it is given as J naught small r upon capital R, where small r आपके पास रेडियल डिस्टेंस, यहाँ से इस तरीके से स्मॉल आर डिस्टेंस पे डेंसिटी देखोगे तो इस तरीके से आएगी। समझ में आ गई प्रॉब्लम क्या है? अब बात करते हैं इसके सॉल्यूशन पे। सॉल्यूशन की बात, आपको क्रॉस सेक्शन से कितनी करंट पास हो रही है यही चाहिए ना, तो एक काम करते हैं, क्यों नहीं पहले क्रॉस सेक्शन इसका ड्रॉ कर दें, ठीक है। तो इसके क्रॉस सेक्शन की बात कर लेते हैं। ये क्रॉस सेक्शन है, ये इसकी रेडियस कैपिटल आर। आप क्रॉस सेक्शन देखोगे तो सर्कुलर दिखेगा ना, और इस पूरे के अंदर, पूरे क्रॉस सेक्शन में रेडियल डिस्टेंस डिफरेंट होने से जे डिफरेंट है, तो आप करंट नहीं निकाल पा रहे हो। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम कुछ सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे बात करेंगे, ठीक है, सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे डी आर विड्थ की। तो ये हमारे पास सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे डी आर विड्थ की बात करते हैं। तो ये जो अब एरिया हाईलाइट कर रहा हूँ मैं, इस सब के सेंटर से डिस्टेंस ऑलमोस्ट इक्वल है। सेंटर बोलना ज़्यादा ठीक नहीं रहता, एक्सेस बोलना चाहिए, सिलेंडर है ना, एक्सेस से डिस्टेंस ऑलमोस्ट इक्वल है, सबकी आर है। तो इस छोटे से पार्ट से जो पास होने वाली एलिमेंटल करंट है D I, that can be written as यहाँ पे जो करंट डेंसिटी है multiply by elemental area D A. अब बात कर लेते हैं ये एलिमेंटल एरिया डी ए कितना होगा। ये डेंसिटी तो हमारे पास गिवन है कि सेंटर से आर डिस्टेंस पे इतनी होगी। एलिमेंटल एरिया मैं लिख सकता हूँ two pi small R multiply by D R. इस रिंग को बाहर निकाल के कट करके लंबा करो, एक स्ट्रिप बनेगी जिसका एरिया इतना आएगा, ठीक है। और टोटल आपको करंट चाहिए तो मैं इंटीग्रेट करूँगा, जो पार्ट कांस्टेंट है उसको पहले बाहर ले लेते हैं, तो J naught two pi upon capital R, अंदर रहेगा R square D R. Limit देखो, स्मॉल आर की वैल्यू जीरो से कैपिटल आर तक वेरी करो और टोटल एरिया आ जाएगा। बहुत बढ़िया। आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, आर क्यूब बाई थ्री, ये R cube divide by three, तो ये आ जाएगा J naught two pi upon capital R, R cube divide by three, limit zero से कैपिटल आर। तो ये बन जाएगा हमारे पास two by three J naught pi, ये बनेगा आर क्यूब और नीचे एक आर है तो ये बनेगा आर स्क्वायर। ये टोटल करंट I की वैल्यू है। तो हम क्या देख चुके हैं एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ। हमने स्टार्ट किया था इस लेक्चर के अंदर कि भाई हम क्या पढ़ने वाले हैं। फिर हमारी स्टार्टिंग हुई थी करंट में। करंट में हमने बोला था कि current basically flow of charge particle है, चार्ज पार्टिकल के नाम पे इलेक्ट्रॉन होल्स आयन होंगे, लेकिन यहाँ पे मेनली फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे। फिर न्यूमेरिकल वैल्यू किस तरीके से डिफाइन होती है वो बात की थी। यूनिट क्या होती है करंट की, करंट आपस फंडामेंटल क्वांटिटीज़ में काउंट होती है जो सेवन फंडामेंटल है। और डायरेक्शन की बात करते तो डायरेक्शन के नाम पे जो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो जिस डायरेक्शन में होगा वही करंट के डायरेक्शन होगी। और एक चीज़ याद रखिए, आप डायमेंशन जो करंट के आप खुद कैलकुलेट करोगे, ठीक है। और किसी को डाउट है तो आप मेरे को पूछ लीजिएगा, बहुत ही बेसिक चीज़ पूछ रहा हूँ, ठीक है। और करंट आपके पास स्केलर क्वांटिटी है क्योंकि वेक्टर एडिशन लॉ फॉलो नहीं करता। फिर हम आए थे करंट डेंसिटी पे। Current density vector quantity, it is current divide by cross section area. Cross section area basically area which is perpendicular to the current, ठीक है, और जे वेक्टर के डायरेक्शन करंट के डायरेक्शन में होगी। फिर हमें एक चीज़ और इंटरेस्टिंग पता लगी कि करंट डेंसिटी बेसिकली, सॉरी, जो करंट है it is the flux of current density. और फिर एक प्यारा सा एग्जाम्पल हमने डिस्कस कर लिया जिससे ये पता लगा कि जब वेरिएबल करंट डेंसिटी होती है तब हमारे पास करंट कैसे कैलकुलेट करते हैं। उम्मीद करते हैं ये इंट्रोडक्शन आप पार्ट आपको बहुत अच्छे समझ में आया। आप सबके फेवरेट टॉपिक ओम्स लॉ की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, और ये आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो, ये एक फंडामेंटल लॉ है, ठीक है। पहले इसके स्टेटमेंट की बात करेंगे, फिर कुछ और चीज़ें थोड़ी बहुत डिस्कस करेंगे। वैसे आपके पास Current Electricity के अंदर जो सबसे बेसिक लॉ है यहाँ पे, वो हमारे पास ओम्स लॉ और Kirchhoff's current and voltage law ही है। इन्हीं से हम सारी चीज़ें डिराइव करेंगे, ठीक है। जब भी हमें कुछ दिक्कत आएगी हम सीधा इन्हीं लॉ से बात करेंगे। तो पहले देख लेते हैं कि भाई ओम्स लॉ का स्टेटमेंट क्या है, फिर आगे बढ़ते हैं। स्टेटमेंट बिल्कुल सिंपल है, आप सबको पता है that at constant physical condition, at constant physical condition, अच्छा कांस्टेंट फिजिकल कंडीशन या फिजिकल कंडीशन के नाम पे हमारे पास टेम्परेचर और प्रेशर होगा, ठीक है। At constant physical condition current passing through a conductor is directly proportional to directly proportional to applied potential difference, applied potential difference. अब इस स्टेटमेंट से थोड़ा सा मैं समझ लेता हूँ कि वो एग्जैक्टली बोलना क्या चाह रहा है। सपोज ये हमारे पास एक प्यारा सा छोटा सा सिलेंड्रिकल फॉर्म में मैं एक वायर इमेजिन करता हूँ, ठीक है। तो अब मैं यहाँ से बात करता हूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि ये जो हमारा वायर है इस वायर का कुछ अंदर दोनों पॉइंट ए और बी के ऊपर एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर देते हैं। Let suppose that is V A B, potential difference V, it is basically between A and B. तो फिर यहाँ पे करंट फ्लो होने लग जाएगी। पोटेंशियल डिफरेंस के लिए आप जनरली बैटरी यूज़ करते हो, तो यहाँ पे करंट फ्लो होने लग जाएगी। और ये जो करंट फ्लो हो रही है, this current is directly proportional to the applied potential difference. ठीक है, और यहाँ जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आता है उसको अपन लिखते हैं वन अपॉन आर। क्या लिखते हैं? One upon R. तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए <clears throat> इस फॉर्मेट में भी लिख सकता हूँ, V is equal to I R. ज़्यादातर लोगों को ये फॉर्मेट <clears throat> में याद रखने की आदत है, कोई बात नहीं, ये वैसे फ्लो में निकलता है, हमारा काम हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमने एक और चीज़ देख ली। एक तो क्या बोला था कि जो करंट फ्लो हो रही है वो आपके पास पोटेंशियल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, करंट पोटेंशियल समझ आता है। अब नई चीज़ आ गई यहाँ पे कैपिटल आर। तो अब हमारा मुद्दा है कि कैपिटल आर क्या है, पहले इसको भी समझ लेते हैं। ठीक है, तो अभी हम पहले बात कर लेंगे, ये जो कैपिटल आर लिखा है दिस इज कॉल्ड रेजिस्टेंस। क्या बोलते हैं हम उसे? रेजिस्टेंस, सिंबल कैपिटल आर, बराबर है। अब इस पे बात करते हैं कि एग्जैक्टली रेजिस्टेंस क्या है। तो रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस के बारे में हम बोल सकते हैं दैट डेफिनेशन वाइज यदि मैं बोलूँ then it is property, it is property of a material, it is property of a material by virtue of which it oppose a charge flow. यानी कि हमारे पास ये जो रेजिस्टेंस एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है जिनकी वजह से चार्ज फ्लो का अपोज होगा। अच्छा, और इसके बारे में हम क्या-क्या बात कर सकते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले हमें बात करनी चाहिए इसकी यूनिट क्या है। यूनिट के रिगार्डिंग हम बड़ी आसानी से बोल सकते हैं कि एक यूनिट तो यहाँ देख के आपको समझ आती होगी। रेजिस्टेंस आर को क्या लिख सकता हूँ, वी अपॉन आई, तो this can be written as volt divide by current की यूनिट एम्पियर। तो एक यूनिट तो ये आ गई।
और इसी को यहाँ पे बोलते हैं ओम। सिंबल ऐसा यूज होता है, थोड़ा आराम से देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गई रेजिस्टेंस की यूनिट, बराबर है। और अब बात कर लेते हैं इसकी डायमेंशन क्या होगी रेजिस्टेंस की। वैसे ये सब आपने यूनिट डायमेंशन चैप्टर में पढ़ा है, आप इसी फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हो, कौन से वाले को, V is equal to I R वाले को, लेकिन फिर से पोटेंशियल की यूनिट निकालने में दिक्कत आएगी। बढ़िया है कि आप सीधा यही फॉर्मूला यूज़ कर लो ना, ये भी तो देखा होगा कहीं, P is equal to I square R, power वाला फॉर्मूला टेंथ क्लास में, ठीक है। यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि जो रेजिस्टेंस की डायमेंशन है that is equal to the dimension of power divide by dimension of current का स्क्वायर, बराबर है। पावर को आप ऐसा बोल सकते हो एनर्जी अपॉन टाइम, और एनर्जी को लिख सकते हो फोर्स मल्टीप्लाई बाई डिस्प्लेसमेंट। और फोर्स की यूनिट सबको याद रहती है, क्या रहती है, M one L one T minus two. मैंने बोला था ना एकदम फ्लो में निकलता है, M one L one T minus two, ये फोर्स की यूनिट है। इसको यदि मैं डिस्प्लेसमेंट एल वन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एनर्जी आ जाएगी, और टाइम से डिवाइड कर दूंगा तो कहीं ना कहीं पावर आ जाएगी, और करंट तो खुद एक फंडामेंटल यूनिट है, ठीक है। तो ये आ गया ए की पावर टू। अच्छा, पिछले वीडियो में मैंने बोला था कि करंट के डायमेंशन क्या होगी, तो करंट के डायमेंशन ए की पावर वन, क्योंकि वो खुद एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, बराबर है। अब मैं इसे लिख सकता हूँ रेजिस्टेंस की यूनिट। रेजिस्टेंस की यूनिट क्या आ जाएगी हमारे पास, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस थ्री, ए की पावर माइनस टू। ये तो आ गया हमारे पास रेजिस्टेंस की यूनिट, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि भाई ये रेजिस्टेंस कैलकुलेट कैसे होगा। मैंने यहाँ तक ये बोला ना कि रेजिस्टेंस बेसिकली मट आपके पास वायर की प्रॉपर्टी है जिनकी वजह से, ये कंडक्टर की प्रॉपर्टी है जिनकी वजह से आप पास करंट का अपोज होगा, ठीक है। यदि ऐसी बात है तो अब देखते हैं कि भाई अपोज होगा तो ये जो अपोजिंग फैक्टर है रेजिस्टेंस, ये किस पे डिपेंड करेगा। तो जहाँ पे करंट फ्लो हो रही है ना, वहाँ लेंथ जितनी ज़्यादा होगी उतने ही चार्ज को ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी और अपोजिंग फैक्टर बढ़ जाएगी। यानी कि it is an experimental observation that this resistance is basically directly proportional to the length. Length बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, यानी जो अपोजिंग फैक्टर है वो बढ़ेगा। And it is inversely proportional to the cross section area. Again जब मैं क्रॉस सेक्शन एरिया की बात कर रहा हूँ, मैं वो एरिया ले रहा हूँ जो करंट के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर है।
तो वहाँ पे एरिया बढ़ेगा तो आपके पास मूवमेंट ईजी होगा और अपोजिंग फैक्टर कम हो जाएगा। इन दोनों से कंबाइन फॉर्म में आप ऐसा बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है कि हमारे पास जो रेजिस्टेंस है that is directly proportional to L upon A, और यहाँ जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आता है उसे ऐसे लिखते हैं रो। क्या लिखते हैं? रो। ठीक है, तो ये हमारे पास रेजिस्टेंस निकालने का तरीका होगा। यहाँ पे मैं कुछ बातें और ऐड करना चाहता हूँ, वो है कि ये फॉर्मूला तभी लगेगा ना जब पूरे आपके पास लेंथ पे throughout the length cross section area एक जैसा हो और डेंसिटी, ये जो आपके पास प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है ये भी एक जैसा हो, तभी मैं ऐसी बातें कर सकता हूँ, अदरवाइज नहीं कर पाऊँगा। अच्छा, इसको देख के मैं कुछ चीज़ें और बोल सकता हूँ हमारे प्यारे रेजिस्टेंस के बारे में। रेजिस्टेंस आर के बारे में और क्या बोल सकता हूँ, ये बोल सकता हूँ कि ये रेजिस्टेंस जो है it depends on, it depends on resistance किस पे, लेंथ पे भी डिपेंड करेगा, एरिया पे भी। तो मैं बोल सकता हूँ it depends on dimension. Dimension का मतलब ये होता है लेंथ, एरिया, विड्थ, इन पे। ठीक है, किस तरीके का हमारा मतलब शेप कैसी है उन बातों पे, डायमेंशन पे डिपेंड करेगा रेजिस्टेंस। और ये जो आपके पास रो है ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट इस पे भी डिपेंड करेगा। और ये जो आपके पास प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट रो मैंने लिखा है, this is called resistivity. इसको हम क्या बोलेंगे? रेजिस्टिविटी। ठीक है, और ये हमारे पास मटेरियल की प्रॉपर्टी होगी। किसकी प्रॉपर्टी होगी? मटेरियल। तो आप लिख सकते हो कि एक तो डायमेंशन पे डिपेंड करेगा और दूसरा हमारे पास मटेरियल प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगा। मटेरियल प्रॉपर्टी, मटेरियल प्रॉपर्टीज। ठीक है, तो ये तो हो गया रेजिस्टेंस की। अब बात कर लेते हैं हमारे रेजिस्टिविटी की। ठीक है, रेजिस्टिविटी मैंने पहले आपको बोल दिया कि ये हमारे पास सिर्फ और सिर्फ मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगा, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। तो मैं लिख सकता हूँ it depends on material property. ठीक है, अब बात कर लेते हैं, वैसे फॉर्मूले वाइज देखते हो तो आपके पास ये कितना आता है, रेजिस्टिविटी को ऐसा लिख सकते हो आप, resistance R cross section area divide by length L, ये आ रहा है ना। वो मैं फॉर्मूला इसलिए लिख रहा हूँ कि अभी ये चेक कर लेते हैं कि भाई ये जो रेजिस्टिविटी इसकी यूनिट क्या रहेगी, यूनिट के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो यूनिट के रिगार्डिंग आप बिल्कुल स्ट्रेट वे बोल सकते हो कि जो रेजिस्टेंस की unit divide multiply by area की यूनिट और लेंथ, एरिया होता है मीटर स्क्वायर, लेंथ होता है मीटर, तो एक मीटर मल्टीप्लाई हुआ तो ये आ जाएगा ओम मल्टीप्लाई बाई मीटर, ठीक है। और दूसरा यदि हम डायमेंशन की बात करेंगे तो डायमेंशन भी बिल्कुल रेजिस्टेंस के डायमेंशन को लेंथ के डायमेंशन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। डायमेंशन की बात करेंगे तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ऊपर देखो क्या आया हुआ था, वो, वो आया था एम की पावर वन, एल की पावर टू था ना, ये देखो एल की पावर टू, तो एक एल और मल्टीप्लाई हुआ तो एल की पावर थ्री, टी की पावर पहले ही माइनस थ्री था, ए की पावर माइनस टू, तो यही रहेगा। ये रेजिस्टिविटी है। रेजिस्टिविटी आप लेंथ और एरिया को यूनिट ले लेते हो तो रेजिस्टिविटी रेजिस्टेंस की इक्वल आ जाएगी। तो मैं डेफिनेशन वाइज ऐसा भी लिख सकता हूँ, ये जो रेजिस्टिविटी है it is a resistance, resistivity is basically resistance of conductor having unit cross section, having unit cross section and unit length. इस तरीके से मैं डिफाइन कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ एक चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा गौर करने वाली बात है, वो ये है, ये जो रेजिस्टिविटी है, resistivity, it resistivity does not depend on, resistivity does not depend on dimension, dimension of conductor, ठीक है। लेंथ कितनी है, एरिया कितना है, इन बातों का रेजिस्टिविटी से कोई लेना देना नहीं है। इस चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखोगे, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगी, बाकी फैक्टर पे डिपेंड नहीं करेगी। तो हमने यहाँ पे पढ़ा था, हमारे पास ओम्स लॉ की शुरुआत की थी, जो कहीं ना कहीं इस तरीके से बता रहा था। अच्छा, तो कुछ और बातें जो आप ग्राफ वगैरह की इन कर लेते हैं, जैसे ओम्स लॉ पे आपने ग्राफ यदि आप प्लॉट करोगे ओम्स लॉ पे तो कैसा आएगा, करंट और वो दोनों आपस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो स्ट्रेट लाइन आएगा। मैं ग्राफ प्लॉट कर रहा हूँ, एक एक्सेस पे यदि मैं करंट ले लूँ और एक पे पोटेंशियल ले लूँ तो इनके बीच का जो ग्राफ है वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आना चाहिए। ठीक है, ये रहा पासिंग थ्रू ओरिजिन। ये मैंने किसी एक के लिए बनाया, कंडक्टर के लिए, जिसका रेजिस्टेंस आर वन है। किसी और के लिए बनाऊंगा तो स्ट्रेट लाइन कहीं और, मतलब किसी और एंगल पे आ जाएगी। सपोज दूसरे कंडक्टर के लिए स्ट्रेट लाइन ऐसी आ गई। और अब हमें पूछा है कि आर वन और are to में क्या रिलेशन है। मैं जैसे ऑप्शन दे देता हूँ कि भी आर वन की वैल्यू बड़ी है are to से, या फिर आर वन की वैल्यू छोटी है are to से। थर्ड ऑप्शन की भाई ये दोनों इक्वल है, and the fourth option is none of this. ठीक है, नन ऑफ अबव। इनमें क्या रिलेशन होगा आर वन are to में, ये चेक करना है। ठीक है, बहुत बढ़िया। जब भी आपको इस टाइप की ग्राफ की प्रॉब्लम आए ना, ओम्स लॉ की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे फिजिक्स में कहीं भी वी और, अब जैसे यहाँ पे वी और आई में रिलेशन दिया और आर के अंदर रिलेशन चाहिए, तो ऐसे केसेस में बेटर होता है कि पहले इन तीनों को रिलेट करने वाला कोई फॉर्मूला याद हो तो वो लिख दो। जैसे हमें अभी पता है V is equal to I R Ohm's law है, लिख दिया। इस टाइप की सिचुएशन के टी जी में भी आई थी, थोड़ा सोच के देखो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज में। अब एक लाइन खींच दिया करो आप, या तो वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल, जैसा आपको पसंद है, मुझे किसी में कोई आपत्ति नहीं है। ठीक है, यदि किसी ने एकदम हॉरिजॉन्टल लाइन खींची है ऐसे, तो ये लाइन खींचने से क्या होगा, इन दोनों पॉइंट पे करंट इक्वल है। यानी मैं ऐसी दो सिचुएशन की बात कर ली जहाँ मैंने करंट को एक जैसा कर दिया, करंट एक जैसा है, कांस्टेंट हो गया, तो फिर मैं लिख सकता हूँ V is directly proportional to R, जिसका पोटेंशियल ज़्यादा होगा रेजिस्टेंस उसका ज़्यादा होगा। अब देखो एक का पोटेंशियल इतना है और दूसरे का इतना है, तो आर वन का पोटेंशियल ज़्यादा है, तो मैं लिख सकता हूँ R one is greater than R two. अब वर्टिकल लाइन खींच के भी चेक कर सकते, वर्टिकल लाइन खींचते तो पोटेंशियल एक जैसा होता, तो हम बोल देता है कि जो रेजिस्टेंस है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आ जाता करंट के। ठीक है, तो इस तरीके से आप आंसर सॉल्व कर सकते हो, कोई बुराई वाली बात नहीं। एक और छोटी सी प्रॉब्लम, बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम, वो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे एक बहुत ही प्यारा सा एक छोटा सा वायर का टुकड़ा है, कुछ लेंथ मान लेते हैं इसकी, ठीक है, एल लेंथ का मान लेते हैं, बराबर है। ये एल लेंथ का एक वायर है और अब मैं एक काम करता हूँ, इस वायर को कट करता हूँ, इसका एक छोटा सा पार्ट मैं कट करके ले लेता हूँ और वो छोटा सा पार्ट है एल बाई फोर। ये छोटा सा पार्ट कितना है, एल बाई फोर। देखते रहना, मैंने इसे इसका एक पीस काट के अलग कर दिया और इसकी रेजिस्टिविटी रो है, तो ये जो नया वाला पीस है, टुकड़ा छोटा सा वन फोर्थ टुकड़ा है, इसकी रेजिस्टिविटी कितनी होगी ये पूछा है। और इसके लिए आपके पास प्यारे से कुछ मैं ऑप्शन भी दे देता हूँ ताकि आप तुक्का भी मारना चाहो तो आपको मज़ा आए, ठीक है। तो वो rho, rho by four, four times rho, again none of this, ठीक है। वीडियो को पॉज करके एक बार सोचो क्या आंसर होना चाहिए, सोच लिया, ठीक है। यदि रेजिस्टेंस पूछा होता तो आपको पता है कि रेजिस्टेंस आप लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो मैं लिख देता आर बाई फोर, लेकिन उन्होंने रेजिस्टिविटी का पूछा है, रेजिस्टेंस नहीं पूछा है, इस बात का ध्यान रखना था। और रेजिस्टिविटी डायमेंशन पे डिपेंड नहीं करती, तो आंसर ए आएगा। मुझे पता है आप सबका आंसर सही आया था, बट फिर भी मैं थोड़ा लास्ट वाले पॉइंट को फोकस करने के लिए मैंने दोबारा ये एक क्वेश्चन फ्रेम किया है। उम्मीद करता हूँ ये जो बेसिक ओम्स लॉ से रिलेटेड टर्म्स है वो आपको समझ में आई है। इस पर और अपन कुछ न्यूमेरिकल के साथ डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अच्छा, जिन लोगों को लगता है कि ओम्स लॉ एक जस्ट एक स्टेटमेंट है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता, या V is equal I R पे कुछ फॉर्मूले से कुछ न्यूमेरिकल होते हैं, तो आप बहुत गलत सोचते हो, ठीक है। ओम्स, मैंने बताया Ohm's law, Kirchhoff's current and voltage law, यही वो फंडामेंटल लॉ है इस पूरे Current Electricity चैप्टर में, जिनसे हर एक प्रॉब्लम सॉल्व होगी, ठीक है। और इस बात को जस्टिफाई करने के लिए मेरे पास अभी दो बहुत ही प्यारे से एग्जाम्पल हैं जिनसे मैं आपको बताऊंगा ओम्स लॉ कैसे काम करता है। ये जो भी हम पढ़ते हैं वो सब कहीं ना कहीं ओम्स लॉ और के वी एल के सी एल से ही रिलेटेड होता है, ठीक है। अब इस न्यूमेरिकल पर आते हैं। ये प्रॉब्लम कुछ ऐसी बोल रही है कि हमारे पास एक सिलेंड्रिकल शेप में कंडक्टिंग वायर है और इसकी जो रेजिस्टिविटी है वो रेडियली वेरी कर रही है, और यदि आप एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करोगे पी और क्यू के बीच में, उस मोमेंट पे इस वायर का रेजिस्टेंस कितना होगा। ये पोटेंशियल इसलिए मेंशन करना पड़ता है कि आप कैसे चाहते हो, करंट किस डायरेक्शन में आप फ्लो चाहते हो।
उसके अकॉर्डिंग आपका रेजिस्टेंस डिफाइन होता है। लेंथ की तरह कौन सा पार्ट एक्ट करेगा, एरिया की तरह कौन सा करेगा, उसके लिए ज़रूरी है कि आप पोटेंशियल किस तरीके से अप्लाई करते हो, बराबर है। ठीक है, अब इस न्यूमेरिकल पे आते हैं। मुझे अभी के लिए कुछ नहीं पता ना, मेरे को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मैंने कभी पढ़ा है, अभी बस मुझे ये पता है कि ओम्स लॉ कुछ होता है, मैं उसकी हेल्प से कुछ देखना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे यदि मैं पी और क्यू के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करूँ, लेट सपोज कि जो अप्लाइड पोटेंशियल डिफरेंस है वो मेरे पास है वी, ठीक है, मैं अभी कुछ वी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर देता हूँ, देखते रहिए स्टोरी को। यहाँ पे पी और क्यू के बीच में मैंने एक बैटरी की हेल्प से पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया और ये पोटेंशियल डिफरेंस मानता हूँ वी। वी अप्लाई करने से सपोज यहाँ पे एक I current flow होने लग जाए, ठीक है। अब यहाँ पे यदि एक्सपेरिमेंट आप एक पोटेंशियल अप्लाई कर रहे हो तो उसकी वैल्यू पता है, और यहाँ करंट फ्लो होगी तो वो भी आप मेजर कर सकते हो। तो इन दोनों का जो रेशियो आएगा, आप लिखते हो ना ओम्स लॉ क्या बोलते हैं, जो हमारा फाइनल था V is equal to I R, कुछ ऐसी स्टेटमेंट निकल गया है ना। तो यहाँ से आप बोल सकते हो resistance is basically ratio of applied potential and the current flowing. तो इस वी और आई का रेशियो निकालना है। अब आप जब पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करोगे तो करंट इस तरीके से फ्लो होगी। अब मैं पूरे पार्ट को एक साथ देखने के बजाय मैं इसका एक छोटा सा सेगमेंट ले रहा हूँ। इस पार्ट को थोड़ा आराम से देखिएगा। इस तरीके से मैं एक सेगमेंट ले रहा हूँ, एक होलो सिलेंडर ले रहा हूँ जिसकी radius, inner radius small R है। एक होलो सिलेंडर जिसकी इनर रेडियस स्मॉल are है और जो आउटर रेडियस है वो बेसिकली मेरे पास small R plus D R, थोड़ा सा मैं इसमें वेरिएशन कर रहा हूँ, आर के अंदर हल्का सा रेडियल वेरिएशन कर रहा हूँ। समझ पा रहे हो मैं किस पार्ट की बात कर रहा हूँ? तो यहाँ ये जो रीजन आएगा ना, इस रीजन के बारे में अब हम डिस्कस कर रहे हैं। ये जो रीजन आएगा हमारे पास, इस रीजन के साथ क्या होने वाला है वो बात करती है। मैंने हल्का सा विड्थ लिए डी आर, ठीक है, दोबारा देखते भाई। तो मैं बोल सकता हूँ इतने से पार्ट में, ये मैंने जो छोटा सा यहाँ एक क्रॉस सेक्शन बनेगा जो रिंग की शेप में, ठीक है, इतने से पार्ट में कुछ करंट फ्लो होगी। लेट सपोज छोटी सी करंट डी आई फ्लो हो रही है, कितनी फ्लो हो रही है? डी आई। और यहाँ पी और क्यू के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया है वो पोटेंशियल डिफरेंस वी, वो मैं क्या लिख सकता हूँ, यदि मैं इतने से पार्ट की करंट ले रहा हूँ तो इतने से पार्ट का ही रेजिस्टेंस लूँगा, V is equal to I R, क्योंकि इस सिलेंडर, होलो सिलेंडर के दोनों एंड पे पोटेंशियल डिफरेंस वी अप्लाई हुआ है, इसमें कुछ एलिमेंटल करंट फ्लो हो रही है क्योंकि मैंने एरिया का एक छोटा सा पार्ट है सिलेंडर, ठीक है, पूरा एरिया कवर नहीं हो रहा। यहाँ जो रीजन बनेगा ये होलो सिलेंडर, इसका रेजिस्टेंस कितना है वो लिख रहे हैं। उस पार्ट का रेजिस्टेंस लिख सकते हो, रेजिस्टेंस होता है density sorry resistivity rho L upon area. Area कितना है वो होगा cross section area two pi R D R. क्या ये स्टोरी समझ में आ रही है अब तक? अच्छा, कुछ लोग बोलेंगे सर आप सीधे ही लिख देते V is equal to I R, resistance तो हमें कैलकुलेट करना है इस पूरे पार्ट का, कि इस पूरे पार्ट का रेजिस्टेंस कितना है यही हमें कैलकुलेट करना है। और वो जो है ना रो एल बाई ए, वो फॉर्मूला इसलिए नहीं लगा सकते कि throughout the cross section area हमारे पास रेजिस्टिविटी एक जैसी नहीं है, इसलिए मैंने छोटे से सेगमेंट पे लगाया। यहाँ तो कोई दिक्कत तो नहीं है। <clears throat> तो थोड़ा सा इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ये हमारे पास आ रहा है वी और मल्टीप्लाई बाई ये इधर ऊपर आ जाएगा two pi R D R multiply, ये जो आपके पास वन अपॉन रो चला जाएगा, रेजिस्टिविटी क्या लिखा है rho naught R upon A, तो आपके पास ए ऊपर आ जाएगा और नीचे आ जाएगा रो नॉट स्मॉल आर, ठीक है। उधर के साइड में हमारे पास बचेगा डी आई, चलेगा। नाउ इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, यानी कि मैं छोटे छोटे पार्ट को मैं इंटीग्रेट करने वाला हूँ। ऐसे बहुत सारे होलो सिलेंडर जिनकी रेडियस ए से लग जीरो से लगा के ए तक वेरी करेगी, रेडियस यदि मैं जीरो से ए वेरी करूँ तो बहुत सारे डी आई एलिमेंटल करंट आएगी, वो सब मिलके टोटल करंट आई बन जाएगी। और सारे होलो सिलेंडर के लिए वी एक जैसा पोटेंशियल डिफरेंस, तो वो बाहर आ जाएगा, टू पाई नंबर है बाहर आ जाएगा, स्मॉल आर से स्मॉल आर कैंसिल आउट, और ये आपके पास रो नॉट बाहर आ जाएगा, स्मॉल ए भी बाहर आ जाएगा। अंदर क्या बचेगा हमारे पास, सिर्फ डी आर, और इधर के साइड में करंट आई। लिमिट आपको पता है जीरो से ए, वन का integration R, upper limit minus lower limit, तो ए माइनस जीरो ए। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ ये बन रहा है V multiply by two pi A square Upon rho naught is equal to current I. देखिए हमारा काम बहुत आसान हो रहा है। यहाँ से लिख सकते हैं ना we upon आई, ये कितना बन रहा है, ये बन रहा है rho naught divide by two pi A square. और इन दोनों का जो रेशियो होता है पोटेंशियल अपॉन करंट, क्या वही हमारा रेजिस्टेंस होता है? तो हमें रेजिस्टेंस मिल गया। क्या मैंने इस पूरे डिस्कशन में कहीं कोई सीरीज कॉम्बिनेशन, पैरेलल कॉम्बिनेशन ऐसा कुछ भी वर्ड यूज़ किया है क्या? नहीं किया ना। तो मैं बस ये एहसास दिलाना चाह रहा हूँ कि ओम्स लॉ एग्जैक्टली क्या, बिल्कुल मैं इसे सीरीज पैरेलल के हेल्प से भी सॉल्व करूँ। जो सीरीज पैरेलल हम जो पढ़ते हैं ना वो इन्हीं से डिराइव होता है। सीरीज पैरेलल से ओम्स लॉ डिराइव नहीं हुआ, ओम्स लॉ से वो चीज़ें डिराइव होती है। वो हमारा एक ईजी वे है चीज़ों को सॉल्व करने का। इन्हीं का एक पार्ट हम उसको सेपरेटली पढ़ लेते हैं, ठीक। बाकी फंडामेंटल चीज़ यही है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया। और इसका बिल्कुल एक आइडेंटिकल एक और प्रॉब्लम डिस्कस कर लेते हैं। ये वाले ले लीजिए, ये गिवन है कि यहाँ पे जो रेजिस्टिविटी है वो आपस लेंथ के अलोन वेरी करे। पी से एक्स डिस्टेंस पे रेजिस्टिविटी इस फॉर्मूले के थ्रू वेरी करेगी, और अगेन आप पी और क्यू के बीच में रख रहे हो तो कितना क्या होगा। बहुत बढ़िया बात है। फिर से मैं यहाँ काम करता हूँ कि मान लेते हैं कि यहाँ पे मैंने एक बैटरी अप्लाई की है और इस बैटरी की वजह से बैटरी का कुछ पोटेंशियल डिफरेंस मान लेते हैं। Let suppose that potential difference is V, ठीक है। और इस we potential difference से इस सर्किट में कुछ करंट फ्लो होगी, ठीक है। हम उस करंट पे आते हैं, मान लेते हैं वो करंट यहाँ जो फ्लो होने वाली वो वापस आई है, और वी और आई में रिलेशन है। ये जो करंट I है पूरे में आपस हर जगह एक जैसी जाएगी। मैं छोटा सा पार्ट ले रहा हूँ, आराम से देखिएगा। पी से एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स विड्थ कंसिडर कर रहा हूँ तो आपको छोटी सी एक डिश मिलेगी। इस डी एक्स विड्थ की वजह से एक छोटी सी डिश मिलेगी। पी और क्यू के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस we है, तो सब में पी से क्यू तक का पोटेंशियल डिफरेंस we है, तो छोटे से विड्थ में एक छोटा सा यहाँ भी एक डिफरेंस आया होगा potential difference. Let suppose that difference is D V, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं भाई। अब मैं लिख सकता हूँ इस छोटे से रीजन के ऊपर हमारा अप्लाइड पोटेंशियल है डी वी, तो ओम्स लॉ से मैं क्या लिखूँ, V is equal to I R. तो यहाँ करंट, करंट तो हर जगह पूरे में एक ही जैसी करंट दौड़ेगी, जो पी पे एंटर ले रही है वही क्यू पे एग्जिट लेगी। तो करंट I multiply by इस छोटे से पार्ट का रेजिस्टेंस, छोटे से पार्ट का रेजिस्टेंस क्या लिखेंगे, रेजिस्टेंस होता है हमारे पास rho लेंथ इस पर छोटे से पार्ट की लेंथ कितनी है, डी एक्स, और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है, कैपिटल ए, तो ये आ गया। अब अगेन यदि मैं दोनों पार्ट को इंटीग्रेट करता हूँ, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, ठीक है, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड की बात कर रहा हूँ तो करंट I तो आपके पास थ्रू आउट द लेंथ एक जैसी, इसलिए मैंने आई को बाहर ले लिया पहले ही। अब आप ये डी, ये जो लेंथ है इसको वेरी करवाते हो जीरो से एल तक, यानी पी से क्यू तक पहुंच गए तो सारे डी वी मिला, मिल जाएंगे और टोटल पोटेंशियल आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? Current I cross section area भी हर जगह एक जैसा है तो वो भी कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं रेजिस्टिविटी, उसका फॉर्मूला क्या है, rho naught X upon L, तो ये आ जाएगा rho naught X divide by L D X, limit zero से एल। क्या बन रहा है चेक करो, आई अपॉन ए बाहर आ जाएगा, रो नॉट एक नंबर है बाहर आ जाएगा, एल भी बाहर आ जाएगा, अंदर बचा एक्स, एक्स का integration x square by two, ये होगा। लिमिट पुट करें जीरो से एल, तो ये बनेगा हमारे पास आई मल्टीप्लाई बाई रो, ये टू बाहर आ जाएगा तो ये बनेगा ए एल टू भी बाहर ले लेता हूँ, और ये बनेगा एल स्क्वायर माइनस जीरो तो वो जीरो, तो एक एल से एक एल कट जाएगा। तो फाइनली हमारे पास ये बन रहा है V is equal to I multiply by rho naught L divide by twice of A, ये बच रहा है। अब आप रेशियो देखोगे तो ये हमारे पास कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस की वैल्यू आ जाएगी, आ जाएगी। क्या हमने कहीं भी यहाँ ओम्स लॉ सॉरी इक्विवेलेंट वगैरह कुछ बोला? नहीं बोला, लेकिन पूरे वायर का रेजिस्टेंस हमें पता चल गया। समझ में आ रही है दोनों प्रॉब्लम आपको? तो इन दो एग्जाम्पल से मैं आपको ये एहसास दिलाना चाह रहा हूँ कि ओम्स लॉ कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आप कैसी भी प्रॉब्लम में कहीं भी फंसो, ओम्स लॉ के बारे में सोचिए, के वी एल के बारे में सोचिए, के सी एल के बारे में सोचिए, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ जाएगी। ठीक है, और अब मैं चाहता हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को खुद सॉल्व कीजिए। मैं एक बार प्रॉब्लम समझा देता हूँ क्या गिवन है। एक वायर है जिसका cross section area non uniform है और पूरे में जो आपके पास कंडक्टिविटी है वो एक जैसी है, सॉरी रेजिस्टिविटी रो एक जैसी है, लेंथ एल है और जिसकी रेडियस ए से लगा के ट्वाइस ऑफ ए तक वेरी कर रही है। और जब पी और क्यू के बीच में बैटरी लगाओगे तब ये पूरी स्ट्रक्चर कितना रेजिस्टेंस ऑफर करेगी। कैलकुलेट करने का तरीका बिल्कुल आसान है। आप यहाँ से, मैं थोड़ा हिंट दे देता हूँ, अब यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स विड्थ लीजिए, ठीक है, इस तरीके से आप डी एक्स विड्थ कंसिडर कीजिए और यहाँ छोटे से विड्थ पे एलिमेंटल पोटेंशियल मानिए, पहले बैटरी लगाओगे, जैसे ऊपर वाली प्रॉब्लम की थी ना, बिल्कुल यहाँ भी वैसे ही अप्रोच कीजिए, आपका आंसर पक्का आएगा। ठीक है, आपका आंसर आप मेरे को ज़रूर बताइएगा क्या आंसर आ रहा है। ठीक है।